क्या आपको भी 1111 हर जगह नज़र आ रहा है? आजकल आप कहीं पे भी देखते हैं और आपको अचानक से ही 1111 नज़र आ जाता है। गाड़ी की नंबर प्लेट पे, घड़ी के टाइमिंग में, मोबाइल की स्क्रीन पे, किसी मैसेज में, किसी वीडियो के लिंक में 1111 आपको बार बार नज़र आ रहा है। तो आखिर इसका क्या मतलब है? 1111 ऐसे ही किसी को नहीं दिख जाता। 1111 आपको दिखे और उसी वक्त आपके दिमाग में हिट करे कि आपने इस कोड को देखा है, तो ये कोई इत्तेफाक नहीं है। अगर कोई इंसान अपने स्पिरिचुअल पाथ पे आगे बढ़ता है या कोई मैनिफेस्टेशन कर रहा होता है, ऐसे टाइम में अगर उसको 1111 दिखते हैं तो इसका मतलब होता है कि डिवाइन उससे डायरेक्ट कम्युनिकेट करने की कोशिश कर रहा है। नंबर्स अपने आप में बहुत पावरफुल होते हैं और जो इंसान डिवाइन के इस मैसेज को और सिग्नल्स को समझता है, इसके अकॉर्डिंग अपने पाथ को डिसाइड करता है, वो अपने भाग्य का रचयिता खुद बन जाता है। क्योंकि डिवाइन आपको हर स्टेप पे बताएगा आप सही हैं, आपने सही पाथ लिया है, आपने रॉन्ग पाथ लिया है। नंबर अपने आप में कितने पावरफुल होते हैं ये आप सभी लोग जानते हैं और यहाँ पे मैं आपको सेवन रीजंस बताऊंगी क्यों दिख रहा है 1111 बार बार। अगर हम नंबर की पावर्स की बात करें तो विज्ञान भी इसे मानता है, न्यूमरोलॉजी भी इसे मानती है और नंबर्स अपने आप में इतने पावरफुल होते हैं आप सोच भी नहीं सकते। विज्ञान इसे मानता है। आपने साइंटिस्ट निकोला टेस्ला का नाम सुना होगा, उन्होंने भी नंबर की पावर्स के बारे में बताया है, 369 कोड के बारे में बताया है और न्यूमरोलॉजी में तो आप जानते ही हैं, चांद, सितारे, ग्रह, नक्षत्र ये सब भी नंबर की पावर से ही बने हैं। तो यहाँ पे समझ लेते हैं कि आपको 1111 बार बार आखिर क्यों नजर आ रहा है। 1111 बार बार देखने का फर्स्ट मीनिंग होता है कि आपकी विश, आपकी मैनिफेस्टेशन बहुत ही जल्दी पूरी होने वाली है। अगर आप किसी विश के लिए भगवान से प्रार्थना कर रहे थे या कोई भी law of Attraction की टेक्निक कर रहे थे और आप 1111 देखने लगे हैं तो इसका मतलब इंश्योर हो जाइए आपकी विश ऑन द वे है, बहुत जल्दी आपको मिलने वाली है। आपको अपने मन में किसी भी तरीके का संदेह नहीं लाना है। आप यहाँ तक आ चुके हैं तो बस थोड़ा सा सब्र करिए, आपकी विश बहुत ही जल्दी आपको मिलने वाली है। मीनिंग नंबर टू होता है जब भी आप 1111 देखते हैं और आपके दिमाग में कोई भी डाउट आता है कि ऐसा होगा या नहीं होगा, मेरी लाइफ में चेंजेस आएंगे या नहीं आएंगे, किसी भी चीज़ को लेके आपके मन में डाउट आ रहा है और आप 1111 देख रहे हैं तो इसका क्लियर मीनिंग होता है you are on right path my child. Universe आपसे कहना चाहता है कि आप अभी तक जो रास्ता चल के आए हैं वो बिल्कुल सही है।
इस मोमेंट में आप जो भी डिसीज़न ले रहे हैं वो बिल्कुल सही है। अगर आप 1111 देख लेते हैं तो आपको कोई भी डाउट नहीं करना है, आपको खुश हो जाना है, ग्रेटफुल होना है कि ये डिवाइन आपके साथ है। वो आपको बोल रहा है कि आप बिल्कुल सही रास्ते पे हैं, घबराइए मत, हम आपके साथ हैं। मीनिंग नंबर थ्री होता है your mind, body and soul are aligned at this moment. अगर आप 1111 बार बार देख रहे हैं तो इसका एक मतलब होता है कि आपकी माइंड, आपका बॉडी एंड आपका सोल एक तरह से अलाइन हो चुके हैं। और इस मोमेंट पे आप ये भी कह सकते हो कि आप इस डिवाइन या इस प्रकृति, इस नेचर के साथ अलाइन हो रहे हैं, उनसे ताल मिला के काम कर रहे हैं, तो इसलिए यूनिवर्स आपसे बहुत ज़्यादा खुश है। ऐसे मोमेंट पे आप जो भी करेंगे, आपके जो भी थॉट हैं उन पे आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। अपने हर विचारों को लिखिए और उस पे थोड़ा सा सोचिए। आपका माइंड, बॉडी, सोल अलाइन हो चुका है। ऐसे लोग अपनी लाइफ के राइटर खुद होते हैं, अपनी ज़िंदगी के रचयिता खुद होते हैं जब वो इस लेवल पे आ जाते हैं। मीनिंग नंबर फोर होता है कि at this moment you are able to attract negative people also. ऐसे टाइम पे आपकी जो वाइब्रेशन है वो काफ़ी बढ़ जाती है और आपका जो पॉजिटिव ओरा है वो भी इंक्रीज़ हो जाता है। इसकी वजह से लोग ऑटोमेटिकली आपकी ओर अट्रैक्ट होंगे। आपने सुना होगा जो हाई वाइब्रेशन लोग होते हैं उनके आसपास जो नेगेटिव वाइब्रेशन या आप बोल सकते हो जो लो वाइब्रेशन में लोग हैं वो अपने आप खींचे चले आते हैं। तो जब आपकी क्लिनजिंग हो रही है, आपका जितने भी एनर्जी स्पॉट्स हैं उनकी क्लिनजिंग हो रही है, कुंडलिनी की एनर्जी क्लीन हो रही है और आप हाई वाइब्रेशन में जा रहे हैं, एक पॉजिटिव वाइब्रेशन में जा रहे हैं, तो आपकी लाइफ में जो टॉक्सिक प्रॉब्लम्स वाले लोग थे, जिन्होंने पहले आपकी लाइफ में टॉक्सिक चीज़ें क्रिएट की हैं या वो बाहर से शो करते हैं आपका अच्छा पर अंदर से अच्छा नहीं चाहते, ऐसे लोग भी आपकी ओर अट्रैक्ट होंगे और आपके लिए आपकी ओर आने की कोशिश करेंगे। और डिवाइन आपको वन इस टू वन दिखाता है, इलेवन इस टू इलेवन दिखाता है। इसका मतलब वो बोलता है कि आपको इन लोगों से सचेत होना है, आपको नेगेटिव लोगों से बहुत ही अच्छे से डील करना है। और ऐसे लोग जो बार-बार आपको पुरानी सिचुएशंस में बांध देते हैं, परेशानियों में घेर देते हैं, ऐसे लोगों को अपनी ज़िंदगी से कट आउट करना है। वापस से आपको उस सिचुएशन में नहीं जाना है क्योंकि आप बहुत ही आगे निकल चुके हो, आप बहुत ही समझदार हो चुके हो। इसका मीनिंग नंबर फोर होता है, अगर आप 1111 बार बार देख रहे हैं तो इसका मतलब होता है अगर आप कोई लव मैनिफेस्टेशन कर रहे हैं तो इसका मतलब होता है आप जो भी लव मैनिफेस्टेशन कर रहे हैं वो ज़रूर आपको मिलेगा, वो पार्टनर आपको मिलेगा। आपको इस यूनिवर्स पे ट्रस्ट करना है, अपने आप को खोल के रखना है, ओपन योर सेल्फ। आपको सिचुएशन के लिए फ्लेक्सिबल होना है।
और डिवाइन आपको इंश्योर करता है कि आपका लव मैनिफेस्टेशन सच होगा अगर आप 1111 देखते हैं। ट्विन फ्लेम्स को, जो लोग ट्विन फ्लेम्स जर्नी में होते हैं उनको भी और divine connection वाले लोगों को भी 1111 नज़र आता है बार बार अपने पार्टनर के साथ बात करते हुए रिलेशनशिप में। तो ये भी इंडिकेशन होता है कि ये आपका सही पाथ है और आपको आपका लव मैनिफेस्टेशन ज़रूर मिलेगा। इसका मीनिंग नंबर सिक्स होता है इट शोज़, अगर आप बार बार 1111 देख रहे हैं, आपकी सभी विशेष पूरी हो रही हैं, आप एक साथ में दो चीज़ों को, तीन चीज़ों को मैनिफेस्ट कर पा रहे हैं और उसके बाद भी आप 1111 बार बार देखते हैं, तो इसका मतलब है कि आप स्पिरिचुअल ग्रोथ हो रही है, आपकी स्पिरिचुअल ग्रोथ हो रही है, आपकी अवेकनिंग हो रही है, स्पिरिचुअल अवेकनिंग हो रही है और बहुत जल्दी आप अपना सोल पर्पस भी जान जाएंगे। हम सभी का एक सोल पर्पस होता है जिसकी वजह से ये सोल अर्थ पे आई है। आप अपना सोल पर्पस भी बहुत जल्दी जान जाएंगे। इसका मीनिंग नंबर सेवन होता है कि जब भी आप 1111 देख रहे हैं तो इंश्योर किया जाता है डिवाइन की ओर से कि एंजल्स वॉचिंग यू, आपको जो वो सुप्रीम पावर है वो कहीं ना कहीं से देख रही है, हमेशा आपके साथ है। और इसलिए आप जब भी इस नंबर को देखते हैं आपको बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार होना चाहिए, ग्रेटफुल होना चाहिए और खुश हो जाना चाहिए, क्योंकि आप जो इस नंबर को बार बार देख रहे हैं वो यही इंडिकेट करता है कि angels are always watching you. So ये थे सेवन बहुत ही ज़्यादा स्पेशल मीनिंग 1111 बार बार देखने के। अगर आपके साथ ऐसा हो रहा है और आप कोई मैनिफेस्टेशन कर रहे हैं तो कौन सा पॉइंट आपके साथ रेजोनेट करता है कमेंट में ज़रूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।